फ्रेंड्स, ये पुदीना मैं दो दिन पहले लेकर आई थी और आप देख सकते हैं इसकी जो पत्तियाँ हैं ना, अभी तक हरे रखे हुए हैं ना। क्यों? ऐसा मैंने क्या किया है जो ये अभी तक ताज़ा है? तो चलिए बताते हैं। मैंने क्या किया, मैंने लिया एक गिलास, उसमें भरा मैंने पानी और जो आ, मैं पुदीना लेके आई थी पूरा मैंने ऐसे ही उसको बंडल के सहित पूरा मैंने गिलास में रख दिया। उसका जो नीचे का हिस्सा था ना वो पानी में डूबा रहा और हमारे जो पुदीना है ना बिल्कुल fresh रखे हैं। दो हो, दिन हो गए अभी तक ये पुदीना हमारा ऐसे के ऐसे ही रखा है। इस तरह आप भी धनिया को पुदीना को गर्मियों में इस तरह से रख सकते हैं, बिल्कुल fresh रहेगा। आपको दो से तीन दिन आप इसको अच्छे से रख सकते हैं, चार दिन तक आप इसको चार पाँच दिन तक अच्छे से इसको रख सकते हैं, बिल्कुल ये fresh रहेगा। धनिया हो या फिर पुदीना हो, क्योंकि धनिया पुदीना क्या होता है गर्मियों में लाते हैं दूसरे दिन तुरंत ही सूख जाता है ना। तो इस तरह से आप धनिया और पुदीना को रख सकते हैं, काफ़ी टाइम तक ये ऐसे ही fresh रहेगा। और जब भी आपको यूज़ करना आप ऊपर से ही पत्तियाँ तोड़िए और यूज़ कर लीजिए, पूरा मत निकालिए, बस आपको ऊपर से तोड़ कर ही इसको यूज़ करना है। इस तरह से आप भी रख सकते हैं।